हे गाईज वेलकम टो माई चैनल तो दोस्तो आज किस वीडियो लेक्चर में जानेंगे कि I miss you का reply आपको क्या देना चाहिए अक्सर दोस्तो कोई आपको अधिक मिस कर रहा है तो फिर अगला वेक्ति आपको कहता है कि I miss you तो आपको इसका reply क्या देना चाहिए तो दोस्तो आज किसी वीडियो लेक्चर में आपको फड़ी और इंट्रेस्टिंग तरीका से reply बताने वाला हूं दोस्तो अगर आप किसी को इस तरीका से reply देते हैं तो अगला वेक्ति आप में 90% इंप्रेस हो जाएगा दोस्तो तो चल मतलब होता है कि मुझे आपकी याद आती है या आता है जाने कि जब कोई व्यक्ति किसी को अधिक याद करते हैं कि मिस करता है तो फिर काता है कि मुझे आपकी याद आती है तो दोस्तो यह इसका मतलब हुआ दोस्तो यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो दोस्तो देरेना करते हैं रिप्लाई की और बढ़ते हैं दोस्तो फर्स्ट रिप्लाई की अगर बात किया जाए कि I miss you to इसका मतलब क्या होता है I miss you to मुझे भी आपकी याद आती है या आता है दोस्तो याने कि अगला वेक्ति आपको कहता है कि I miss you तो आप भी उसे रिप्लाई में कर सकते हैं कि I miss you to ऐसे तो यह रिप्लाई काफी ओल्ड हो चुका है फिर भी आप यह रिप्लाई का यूज कर सकते हैं पर कुछ कंडिशन के अनुसार ही आप इसका रिप्लाई दे सकते हैं चलिए दोस्तो नेक्स्ट रिप्लाई की बात करते नेक्स्ट रिप्लाई यह है कि थैंक्स इसका मतलब क्या होता है तो इसका मतलब होता है धन्यवाद जैसे कि दोस्तों कोई व्यक्ति आपको मिस कर रहा है अगर आपको कहें कि मैं आपको मिस कर रहा हूं अगर next reply की बात करें तो next reply या है कि I don't miss you, I don't miss you, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि मैं तुम्हें याद नहीं करता या नहीं करती, यह इसका मतलब हुआ दोस्तों, जैसे ही कि दोस्तों कोई वेक्ति आपको कहता है कि I miss you, तो आप उसे कर सकते हैं I don't miss you, य से मुझे कोई प्रोब्लम नहीं है पर मैं तुम्हें याद नहीं करता तो यह भी रिप्ला अगला व्यक्ति को दे कर आप इंप्रेस कर सकते हैं चले देस्टों नेक्स्ट की बात करते हैं नेक्स्ट है कि जैसे कि दोस्तो अगला वेक्ति कहता है कि मैं आपको बहुत मिस कर रहा है ने कि मुझे आपकी याद बहुत आ रहा है तो आप भी उसे कर सकते हैं कि हम भी तुम्हें बहुत याद करते हैं कि हम भी तुम्हें बहुत मिस करते हैं तो यह भी reply अगला वक्ति को कर सकते हैं दोस्तो नेक्स्ट रिप्लाई की बात करते हैं तो नेक्स्ट रिप्लाई यह है कि वाट डू यू मिस अबाउट मी वाट डू यू मिस अबाउट मी इसका मतलब क्या होता है तो इसका मतलब होता है कि तुम मेरे बारे में क्या मिस करते हैं तो आप उसे कर सकते हैं तो फिर अगला विक्ति को आप यह reply दे सकते हैं इसका मतलब क्या होता है तो इसका मतलब है कि मुझे तुम्हारी अत्यधिक याद आता है या आती है यह भी reply अगला व्यक्ति को आप कहते हैं तो अगला व्यक्ति अधिक impressed हो जाता है आप में चलिए next reply की बात करते हैं तो next reply आए कि I want to see you I want to see you इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ यह reply आप तब यूज किजिए आज़े इसे कि अगर आपकी girlfriend है आपको miss कर रहे है तो आप उसे सिधा सा कर सकते हैं कि I want to see you याने कि मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ अगर तुम मुझे इतना miss कर रही हो तो फिर तुम मेरे पास आ जाओ मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ तो दोस्तो आप यह सभी reply देखकर अगला बेक्टी को काफी ही इजली तरीका से impress कर सकते हैं दोस्तों अगर दोस्तों और भी reply के बारे में अगर जानना चाहते हैं जैसे कि good morning का reply I love you का reply I like you का reply reply सभी reply क्या बारे में अगर जानना चाहते सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा अब वहां से जाकर इजली तरीका से देख सकते हैं दोस्तों उमीद है दोस्तों कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा आप इसी तरह मेरे साथ बने रहे हैं आपको नए नए reply के बारे में जानने को मिलेगा ओके फ्रेंड्स बाई बाई